आज हम आपको review tab की Accessibility ऑप्शन की जानकारी दे रहे हैं। Check Accessibility की सहायता से आप अपने Document में किसी भी तरह का कोई भी Error Find कर सकते हैं। इसकी मदद से आप जान सकते हैं कि आपके Document में कोई Paragraph या कोई Line Hidden तो नहीं है। और Alt Text की मदद से आप अपने Document में किसी भी Image का कोई भी Description या कोई भी Title Automatically जनरेट कर सकते हैं मात्र एक क्लिक से। इसके अलावा Navigation Pane की मदद से आप जान सकते हैं कि आपके Document में कितनी Haddings हैं, कितने Pages हैं और साथ ही आप अपने Document में किसी भी Text को, किसी भी पिक्चर को या कैप्शन को या किसी भी Comments इत्यादि को आसानी से Find कर सकते हैं। तो चलिए अब इन सभी ऑप्शंस को प्रैक्टिकल तरह से समझते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Check Accessibility ka use करने के लिए आपको जाना है review tab पर और यहाँ पर आपको दिखाई देगा Accessibility का एक ब्लॉक और उसके अंदर आपको दिखाई देगा Check Accessibility का एक ऑप्शन, जिस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा Check Accessibility का। अब इसको किस तरीके से यूज़ किया जाता है, तो इसके लिए हम यहाँ पर एक Paragraph इंसर्ट कर लेते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पर एंड कमांड डाला और उसके बाद यहाँ पर हमने कुछ Paragraph इंसर्ट कर लिए। Paragraph को इंसर्ट करने के बाद मान लीजिए हमने इसमें से किसी एक Paragraph को सिलेक्ट किया और होम टैब में जाने के बाद यहाँ से हमने इसके जो Text का कलर था वो यहाँ पर हमने वाइट कर दिया। अब Text का कलर वाइट होने की वजह से आप देख सकते हैं हमें वो Text यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। अब देखने वाला ये समझेगा कि बीच में कोई भी Text नहीं है, बीच में वो बेसिकली ब्लैंक स्पेस है। तो इस तरीके के एरर्स को Find करने के लिए आपको जाना है review tab पर और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा Check Accessibility, इस पर आपको क्लिक करना है, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा Check Accessibility, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो राइट साइड में आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर Accessibility का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक वार्निंग दी जा रही है जिसमें लिखा हुआ है कि hard to read text contrast, मतलब इस Text को रीड करना काफी हार्ड है। तो जैसे ही हम इस वाले एरो पर क्लिक करेंगे तो आपको वो Document दिखाई दे जाएगा, यानी वो Text आपको दिखाई दे जाएगा जो यहाँ पर हाइड है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर आपको एक ड्रॉप डाउन दिखाई देगा, इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपका वो Paragraph यहाँ पर हाईलाइट हो जाएगा। और उसके बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिसमें अगर आप फॉन्ट का कलर चेंज कर देते हैं तो आपको वो Text आसानी से दिखाई देगा, अगर आप पेज का कलर चेंज कर देते हैं तो भी वो Text आपको आसानी से दिखाई देगा। तो इनमें से आप किसी दो एक्शन का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो इसमें हम बेसिकली फॉन्ट कलर का यूज करेंगे। तो यहाँ पर आप जैसे इस एरो पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर कलर्स दिखाई दे जाएंगे और यहाँ से हम ब्लैक कलर को सिलेक्ट करके यहाँ पर इस पर ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका टेक्स्ट यहाँ पर आसानी से आपको दिखाई दे रहा है। और इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर Accessibility ऑप्शन में अगर हम जाएँगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक मैसेज रिप्रेजेंट कर रहा है जिसमें लिखा है नो Accessibility इशू फाउंड, मतलब आपके Document में यहाँ पर किसी भी तरीके का कोई भी इश्यू नहीं है। तो इस तरीके से आप Accessibility ऑप्शन का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो आप देखेंगे यहाँ पर जो हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है वो है Alt Text. तो Alt Text के लिए हमें सबसे पहले यहाँ पर एक इमेज इंसर्ट करनी होगी। तो फिलहाल हम Accessibility को यहाँ पर कैंसिल करते हैं और यहाँ पर एक इमेज को इंसर्ट करते हैं। तो इमेज को इंसर्ट करने के लिए हमें यहाँ पर जाना होगा इंसर्ट टैब पर। इंसर्ट टैब पर जाने के बाद आपको यहाँ पर पिक्चर का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर अगर आपके सिस्टम में कोई पिक्चर है तो आप यहाँ पर दिस डिवाइस पे क्लिक करके यहाँ से कोई पिक्चर ले सकते हैं। और अगर आप ऑनलाइन पिक्चर लेना चाहें तो यहाँ से भी आप ले सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पर दिस डिवाइस का यूज़ करेंगे। मान लीजिए हमने अपनी इमेज को सेलेक्ट किया और यहाँ पर इसे इंसर्ट कर लेते हैं। इंसर्ट करने के बाद आप देखेंगे हमारी इमेज यहाँ पर इंसर्ट हो चुकी है। इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। छोटा करने के बाद आप जाएंगे वापस से यहाँ पर review tab पर और review tab पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर Check Accessibility पर जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा Alt Text का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप राइट साइड में आप देखेंगे आपको एक डायलॉग बॉक्स और दिखाई देगा। अगर यहाँ पर खुद से आप कोई Description लिखना चाहें इस इमेज से रिलेटेड तो आप यहाँ पर खुद से क्लिक करके यहाँ पर जो भी टाइप करना चाहें टाइप कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि MS Word आपके इमेज के हिसाब से ऑटोमेटिकली यहाँ पर खुद से एक Description तैयार कर दे यानी जनरेट कर दे, तो उसके लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा generate all text for me का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे हम इस बटन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे ये थोड़ा सा समय लेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि MS Word ने यहाँ पर ऑटोमेटिकली एक Description यहाँ पर जनरेट कर दी है, जिसमें आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि a person sitting at a desk with a computer. तो इस तरीके से आप किसी भी इमेज का कोई भी Description आप यहाँ पे तैयार कर सकते हैं। अगर यहाँ पर खुद से कोई Description आप लिखना चाहें तो एंटर करके आप यहाँ पर आगे भी टाइप कर सकते हैं, या फिर आप इसे डिलीट करना चाहें तो यहाँ से सेलेक्ट करके इसे डिलीट कर सकते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पर Description को रहने देते हैं। तो मान लीजिए हमने यहाँ पर Alt Text को यहाँ से कट कर दिया। कट करने के बाद जब भी मैं इस इमेज पर क्लिक करूंगा और review tab पर जाकर के जैसे ही मैं Accessibility ऑप्शन में जाकर के यहाँ पर Alt Text को सेलेक्ट करूंगा तो आप देख सकते हैं वो Description यहाँ पर हमें दिखाई दे जाएगी। यानी कि Description आपकी तब तक यहाँ पर रहेगी जब तक हम इसे यहाँ से क्लियर नहीं कर देते। तो इस तरीके से आप MS Word में किसी भी टेक्स्ट का अल्टरनेटिव टेक्स्ट और Description यहाँ पर जनरेट कर सकते हैं इस ऑप्शन की मदद से। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा Navigation Pane का। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके लेफ्ट साइड में यहाँ पर एक नेविगेशन आपको दिखाई देगा, जिसमें आपको तीन ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देंगे। सबसे पहला ऑप्शन होगा आपका हेडिंग का, दूसरा ऑप्शन आपका Pages का है और तीसरा ऑप्शन आपका रिजल्ट का है। तो एक एक करके इन सभी तीनों ऑप्शंस को हम समझते हैं। सबसे पहले हम हेडिंग्स पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे अभी हमारे सामने यहाँ पर कोई भी हेडिंग रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, क्योंकि हमारे डॉक्यूमेंट्स में हमने कोई भी हेडिंग यहाँ पर क्रिएट नहीं की है। तो मान लीजिए हम यहाँ पर पहले वाले Paragraph को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से होम टैब में जा करके यहाँ से हम हेडिंग वन को सेलेक्ट कर लेते हैं।
तो जैसे हम यहाँ पर हेडिंग वन को सेलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारी हेडिंग्स यहाँ पर क्रिएट हो चुकी है। इसके जैसे हम इस एरो पे क्लिक करेंगे तो हमारा पूरा का पूरा डेटा इसके अंदर एडजस्ट हो जाएगा और जैसे ही वापस से हम इस पर क्लिक करेंगे तो वापस से हमारा पूरा डेटा यहाँ पर दिखाई आपको देने लग जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि Navigation Pane ने हमारी उस हेडिंग को यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दिया। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो इस पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली हमारा कर्सर उस हेडिंग पर जंप कर जाएगा। मान लीजिए हम यहाँ नीचे की तरफ एक और हेडिंग यहाँ पर क्रिएट कर लेते हैं और यहाँ पर हमने इसे हेडिंग टू दे दिया। हेडिंग टू देने के बाद आप देख सकते हैं हमारी हेडिंग टू भी यहाँ पर दिखाई दे रही है। हेडिंग टू क्रिएट करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी हेडिंग टू भी आपको दिखाई दे रही है। अगर हम हेडिंग वन पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली हमें ये हेडिंग वन पर ले जाएगा और जैसे हम हेडिंग टू पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली हम हेडिंग टू पर जंप करा देगा। तो इस तरीके से आप अपने डॉक्यूमेंट्स में जितनी भी आपने हेडिंग्स यहाँ पर बनाई हुई है वो सभी हेडिंग्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा पेजेस। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमने अपने डॉक्यूमेंट्स में केवल एक ही पेज लिया है जो हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर नीचे की तरफ मैं स्क्रॉल करके आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर केवल एक पेज है और इसके अलावा हमने कोई दूसरा पेज यहाँ पर इंसर्ट नहीं किया है, तो यहाँ पर आपको केवल एक पेज दिखाई दे रहा है। अगर मान लीजिए हम यहाँ पर एक और पेज को इंसर्ट कर लेते हैं, मान लीजिए हमने यहाँ पर कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस किया, तो जैसे हम कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे हमने यहाँ पर एक ब्लैंक पेज ले लिया है, वो ब्लैंक पेज आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसके अलावा अगर आप फर्स्ट पेज पर जाना चाहते हैं तो जैसे ही आप फर्स्ट पेज पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप फर्स्ट पेज पर जंप कर जाएंगे। अगर आप सेकंड पेज पर जाना चाहते हैं तो जैसे आप सेकंड पेज पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप सेकंड पेज पर जंप कर जाएंगे। तो इस तरीके से आप पेजेस वाले ऑप्शन का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे जो हमारा थर्ड ऑप्शन है वो है रिजल्ट का। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि text comments picture word can find just about anything in your document. यानी कि कहने का सीधा मतलब ये है कि आपके अगर Document में किसी भी तरीके का कोई टेक्स्ट आप Find करना चाहते हैं, कोई कमेंट Find करना चाहते हैं, कोई पिक्चर Find करना चाहते हैं या किसी भी तरीके का कोई वर्ड Find करना चाहते हैं या कुछ भी एनीथिंग कुछ भी Find करना चाहते हैं तो आपको केवल इस सर्च वाले ऑप्शन पर जा करके उस चीज़ को टाइप करना है, वो आपको Find करके यहाँ पर रिप्रेजेंट कर देगा। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर एक टेक्स्ट को Find करते हैं, मान लीजिए हमने यहाँ पर लिखा मेक, जैसे हम यहाँ पर मेक लिखते हैं तो आप देख सकते हैं हमारे पूरे डॉक्यूमेंट्स में जहां भी मेक होगा आप देख सकते हैं यहाँ पर ये हाईलाइट हो गया है। तो इसी तरीके से अगर मान लीजिए हम अपने Document में कोई Image को Find करना चाहते हैं तो Image को Find करने के लिए सबसे पहले मुझे अपनी Image पर कैप्शन यूज़ करना पड़ेगा। तो मान लीजिए हम इसके ऊपर राइट क्लिक करते हैं। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा इंसर्ट कैप्शन का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको फिगर कैप्शन का ऑप्शन दिखाई दे गया। यहाँ पर आप कोई भी कैप्शन टाइप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर टाइप कर दिया Excel Infotech और उसके बाद मान लीजिए हम यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देते हैं। कैप्शन कैसे क्रिएट करते हैं और इन सभी ऑप्शंस के बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, डिटेल्स में मैंने इन सभी ऑप्शंस को समझाया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरे आई बटन पर जाकर के उसे देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम सिंपली यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारी Image के जस्ट नीचे आपको एक कैप्शन दिखाई दे जाएगा। अब मान लीजिए मैं इस कैप्शन को यहाँ पर अगर Find करता हूँ, मान लीजिए मैंने यहाँ पर टाइप किया Excel Infotech, जैसे हम यहाँ पर कैप्शन को टाइप करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर फिगर वन दिखाई दे गया। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप अपने इमेज पर जंप कर जाएंगे। तो विदाउट कैप्शन ये आपके इमेज को Find नहीं करेगा। इसके अलावा मान लीजिए हम यहाँ पर किसी Comments को Find करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर Comments का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मान लीजिए हमने यहाँ पर किसी भी वर्ड को सिलेक्ट किया और सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर review tab में जाकर के न्यू Comments पर क्लिक कर देते हैं। न्यू Comments पे जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हम कोई भी कमेंट यहाँ पर टाइप कर देते हैं। जैसे मान लीजिए हमने टाइप कर दिया कंप्यूटर एजुकेशन और उसके बाद मान लीजिए हम अपने Navigation Pane पर आते हैं और मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप करते हैं ओनली फॉर एजुकेशन। तो जैसे हम यहाँ पर एजुकेशन को सिलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि इस ऑप्शन का यूज़ किया गया है Comments के ऊपर। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका कमेंट यहाँ पर हाईलाइट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने Document में किसी भी चीज़ को Find कर सकते हैं Navigation Pane की मदद से। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे वो है ऑप्शन Accessibility. इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये कुछ वर्ड्स की सेटिंग्स आपके सामने रिप्रेजेंट होगी। इसके बारे में भी मैंने डिटेल में वीडियो बनाई है, आप वीडियो की Description में जा करके इसे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप MS Word के Accessibility ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।